बहुत से स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन रहता है कि हमें कौन सी बुक्स को फॉलो करना चाहिए जब भी हम किसी एग्जाम की तैयारी स्टार्ट करते हैं। सो, मेरा नाम है सिमरन कपूर। आज का जो सेशन रहने वाला है, आप में से जितने भी लोग सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच से हैं और SSC JE 2025 पर टारगेट कर रहे हैं, सो आज के सेशन में मैं कंप्लीट डिस्कशन करने वाली हूं कि आपको प्रैक्टिस कौन से क्वेश्चंस करने चाहिए और अपनी स्टैंडर्ड बुक्स कौन सी आप फॉलो कर सकते हो। तो बेसिकली देखिएगा, जब भी हम किसी एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें उसके एग्जाम का पैटर्न पता होना चाहिए, उसमें किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, हमें उसके बारे में कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि उसी डायरेक्शन में हम लोगों को अपनी तैयारी करनी होती है। तो उसके लिए सबसे पहले अगर मैं आपको यहाँ पर एक बेस्ट आइडिया दूं, आपको सबसे पहले अगर आप SSC JE 2025 पर टारगेट कर रहे हैं तो आप उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एक बार एनालाइज करिए। आप पिछले पांच से दस साल में जो क्वेश्चंस आ रखे हैं एक बार उन्हें देखिए, किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं, SSC JE में न्यूमेरिकल पोर्शन बहुत ज्यादा नहीं रहता, वहां पर आपके थ्योरेटिकल, कॉन्सेप्चुअल और डेटा बेस्ड वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जब भी आप अपनी तैयारी करेंगे, जब आप अपना थ्योरी प्रिपेयर करेंगे, तो सबसे पहले आपको इन पॉइंट्स पे ध्यान देना है कि आपका न्यूमेरिकल पार्ट यहां पर बहुत ज्यादा पूछा नहीं जाता। पर आपको और अच्छा आइडिया तब लगेगा जब आप अपने आप एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे। अब बात आती है यहां पर बुक्स की। देखिएगा, अगर आप अपनी तैयारी अभी स्टार्ट कर रहे हैं, पहला स्टेप आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखना जरूर है कि किस तरीके के सवाल आए हैं, किस सब्जेक्ट से, उसकी एनालिसिस जब आपने कर ली। अब सेकेंड बात आती है कि अब मुझे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, मुझे डिफरेंट टॉपिक्स पढ़ने हैं जो हमारे SSC JE exam के सिलेबस में है। उसके लिए भी अगर मैं आपको एक बेस्ट सजेशन दूं तो मैं आपको यही कहूंगी कि अगर आपके पास एक प्रॉपर नोट्स है, क्योंकि आपको पता है बहुत सारे आपको लेक्चर्स जो है Engineers Wallah चैनल पर भी मिल जाएंगे डिफरेंट सब्जेक्ट्स के, डिफरेंट जो आपको यहाँ पर अलग अलग जब भी SSC JE exam आया है या और कोई एग्जाम आए हैं उस टाइम आपको तैयारी की गई, कराई गई है। तो आपके पास अगर अपने कोई ऐसे नोट्स हैं, उससे आपका थोड़ा सा टाइम जो है वो बच जाता है। जब हम किसी स्टैंडर्ड बुक को लाइन टू लाइन पढ़ते हैं तो उसको पढ़ने में थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग सकता है। अगर आप ड्रॉपर हैं, आपने पूरा कॉलेज अपना अच्छे से कवर कंप्लीट कर लिया है और उसके बाद अब आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं, तो तैयारी के लिए सबसे अच्छा रहेगा अगर आपके पास एक थोड़े से नोट्स हो जो उस पर्टिकुलर एग्जाम रेलिवेंट हो, इससे आपका थोड़ा सा टाइम बचेगा। अदरवाइज अभी मैं यहाँ पर बात करूंगी कुछ स्टैंडर्ड बुक्स की। ये वही स्टैंडर्ड बुक्स है जो आपने अपने कॉलेज में पढ़ी होती है, चाहे आप डिप्लोमा स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप बीटेक आपने कर रखा है। तो जो स्टैंडर्ड बुक्स की अगर मैं यहाँ पर बात करूंगी वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आप जब भी किसी अलग सोर्स से प्रैक्टिस करोगे तो उसके मल्टीपल अलग अलग जगह अलग आंसर्स देखने को मिलेंगे। तो स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो करना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो हमारा डाटा हम यूज़ कर रहे हैं, किसी भी पर्टिकुलर वैल्यू जो हम यूज़ कर रहे हैं, या तो वो स्टैंडर्ड IS code से होनी चाहिए या तो हमारी स्टैंडर्ड किसी रेफरेंस बुक से होनी चाहिए। अब अगर मैं यहाँ पर बात करूं, आप लोगों ने कॉलेज में कुछ स्टैंडर्ड बुक्स यूज की होंगी, वही कुछ स्टैंडर्ड बुक्स मैंने यहाँ पर मेंशन की है। हो सकता है इसके अलावा आपने कोई रेफरेंस बुक्स यूज की हो, बस वो स्टैंडर्ड बुक्स होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करती हूँ जैसे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है तो डिफरेंट कॉलेजेस में आर एस खुरमी, आर एस बंसल, आर के राजपूत, इन बुक्स को प्रेफर किया जाता है, है ना। अब अगर आप यहाँ पर थ्योरी कवर कर रहे हैं तो आप इन बुक्स का रेफरेंस ले सकते हैं। सर्वेइंग के लिए आपके पास दो सबसे बेस्ट बुक है जिनको आप फॉलो कर सकते हो, बीसी पुनमिया और एस के दुग्गल, इन दो को फॉलो कीजिए। SSC JE भी इन दो बुक्स को मतलब मैक्सिमम जो है वो फॉलो करता है और इन दो में भी आपका बीसी पुनमिया जो है उसको आप आ, सबसे पहले देख सकते हैं। एसके दुग्गल में थोड़ा सा आसान लैंग्वेज में जो चीजें हैं उनको समझाया गया है। यहाँ पर मैं इरिगेशन इंजीनियरिंग की बात करूं तो इरिगेशन इंजीनियरिंग के लिए बेस्ट बुक है एसके गर्ग। इसके अलावा जो आपका हाइड्रोलॉजी है तो हाइड्रोलॉजी के लिए के सुब्रमण्य को आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं हाईवे इंजीनियरिंग। हाईवे इंजीनियरिंग के लिए आपको ज्यादा बुक्स में जाने की जरूरत नहीं है। इसके लिए जो स्टैंडर्ड आपके कुछ IS codes हैं आपको वहां से कुछ डाटा पढ़ना है। इसके अलावा जो आपका लेटेस्ट एडिशन आया होगा खन्ना एंड जस्टो का, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। फ्लूइड मैकेनिक्स के लिए भी कॉलेजेस में आपको अलग अलग रेफरेंस बताए जाएंगे, आप वो भी फॉलो कर सकते हो। लेकिन मोदी एंड सेठ जो है वहां पर आपको आसान लैंग्वेज में चीजें समझाई गई हैं तो हो सकता है आपके लिए इजी हो जाए कॉन्सेप्ट को समझना। इसके अलावा अगर आपको कन्वेंशनल क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं और वो बाद की स्टेज है, क्योंकि हमारे SSC JE exam में सबसे पहले हम लोगों को अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की तरफ ध्यान देना है, तो उसके लिए कल्पकजियन की बुक है, पर ये कन्वेंशनल क्वेश्चंस के लिए है। इसके अलावा कॉलेज में एमएल माथुर एमएल माथुर को भी कई बार रेफरेंस बता दिया जाता है कि आप इस बुक को भी फॉलो कर सकते हैं। आरसीसी के लिए पिलाई एंड मैनन, वैसे ही सॉइल मैकेनिक्स के लिए के आर अरोड़ा जो है वो भी one of the best book है। आपको यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लिखे हुए मिलेंगे वो थोड़े आसान लैंग्वेज में होंगे, आप इजीली उनको समझ जाओगे। बिल्डिंग मटेरियल के लिए आप एस के दुग्गल फॉलो कर सकते हैं। वैसे स्ट्रक्चरल एनालिसिस के लिए आर से हिबलर है, आपका एस्टिमेशन कॉस्टिंग हो गया, डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर्स हो गया, बी एन दत्ता, एस के दुग्गल। देखिए जो यहाँ पर बुक्स लिखी गई है आपने इनके नाम जरूर अपने कॉलेज में सुने तो होंगे ही, ठीक है। इसके अलावा देखिए एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की बात आती है, एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग में इस बुक के अलावा कुछ और फॉलो करने की जरूरत नहीं है for your SSC JE exam या फिर आपके स्टेट एग्जाम्स के लिए। आपका S K Garg more than enough है, इसमें सारी चीजें बहुत डिटेल में बताई गई है। ओपन चैनल फ्लो की बात करूं तो के सुब्रमण्य की एक बुक आती है, उसमें बहुत ज्यादा चीजें भी नहीं है, एक्स्ट्रा थ्योरी भी नहीं है, आसान लैंग्वेज में लिखा है, तो आप इजीली समझकर कॉन्सेप्ट जो है वो अपने वहां से अच्छे कर सकते हैं।
फिर भी मैं आपको बोलूंगी कि आपको जो भी, जैसे अगर Engineers Wallah पे आपको बार-बार इस तरीके के सेशंस में बताया जाता है कि किस तरीके से तैयारी करनी है, आपको क्या स्ट्रेटेजी अपनानी है, कौन सी बुक्स फॉलो करनी है, तो आप अगर उन सेशंस को देखते हो तो आपको यही सबसे पहले ध्यान रखना है कि अगर आपके पास एक साल है तैयारी का, अब एक साल में आप सारी स्टैंडर्ड बुक्स पूरी कंप्लीट वन टू वन लाइन पढ़कर, मतलब अगर मैं बोलूं एक एक लाइन मुझे पढ़नी है तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि मैं सारी बुक्स पढ़ लूंगी एक साल में ही। तो मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी ये है, मुझे पता होना चाहिए SSC JE exam के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं, हाईएस्ट वेटेज वाले सब्जेक्ट्स कौन से हैं। इस पर ऑलरेडी इस चैनल पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। अब जो हाईएस्ट वेटेज वाले सब्जेक्ट्स है आप वहां से अपनी तैयारी स्टार्ट करेंगे। जो बुक्स मैंने यहाँ पर बताई ये स्टैंडर्ड बुक है। इन स्टैंडर्ड बुक में जो बाद में एक्सरसाइज होती है आप इनके कुछ क्वेश्चंस देख सकते हो और आपको ये क्वेश्चंस कौन से सॉल्व करने हैं ये कैसे पता चलेगा? आप पहले सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर एनालाइज करोगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको ये पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी है वो सही ट्रैक पे जा भी रही है या नहीं, या फिर आप जो पढ़ रहे हो वो किसी अलग ही डायरेक्शन में जा रहा है। तो मैं आपको सिर्फ यही राय देना चाहूंगी, सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज कीजिए। यहाँ जो मैंने कुछ स्टैंडर्ड बुक्स बताई आप इनको भी फॉलो कर सकते हो, या आपके कॉलेज में आपने कोई और स्टैंडर्ड बुक को पढ़ा हो जो आपको समझनी आसान हो आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। उससे भी बेस्ट रहेगा अगर आपको कोई और प्रॉपर इसी एग्जाम को टारगेट करते हुए आपके पास नोट्स मिल जाए और उन नोट्स में जो मुझे नहीं चीजें क्लियर हो रही, नहीं समझ में आ रहा, वो मैं अपनी स्टैंडर्ड बुक पे जाकर उनको अच्छे से क्लियर कर लूं। जब आप ये तीन चीजें कर लेंगे उसके बाद आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने की और जरूरत है। अब आपको पता है कि SSC JE exam हो गया या फिर डिफरेंट जो स्टेट एग्जाम हो गए, उनमें जो क्वेश्चंस आते हैं वो एक तरह के होते हैं, उनका पैटर्न सेम होता है और कई बार एक स्टेट का जो एग्जाम होगा उसके जो क्वेश्चंस हैं वो दूसरे स्टेट एग्जाम में डायरेक्ट आ जाते हैं। तो यहां से हमें यह भी सीखने को मिलता है कि SSC JE exam के लिए आपको प्रीवियस ईयर जो स्टेट के AE के क्वेश्चंस होते हैं और जो स्टेट के JE के क्वेश्चंस होते हैं आपको इनको भी सॉल्व करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां से आपको पता चलेगा कि पैटर्न क्या है आपके उन एग्जाम्स का जो स्टेट JE स्टेट AE में आते हैं और उसी तरह के क्वेश्चन आपको SSC JE में देखने को मिलेंगे। तो मैं आपको ये राय दूंगी कि अब आपने अगर स्टैंडर्ड बुक के आ, वो कॉन्सेप्ट्स जो आपको क्लियर नहीं थे आपने स्टैंडर्ड बुक से उनको क्लियर कर लिया। अब स्टैंडर्ड बुक के लास्ट में आपको एक एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, आप उन्हीं क्वेश्चंस पर फोकस करोगे जो आपको पता है SSC JE exam में आते हैं। वो कहां से पता है? क्योंकि आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज कर रखा है। तीसरी बात, आपको प्रीवियस ईयर जो स्टेट के AE के क्वेश्चंस है और स्टेट के JE के क्वेश्चंस है उनको साथ साथ प्रैक्टिस करते जाना है जो भी सब्जेक्ट आप अभी पढ़ रहे हैं। आज के सेशन में मैं इससे ज्यादा नहीं बात करूंगी क्योंकि हम लोगों ने मेन बात करनी थी बेस्ट बुक्स की और क्वेश्चंस कहाँ से प्रैक्टिस करें। तो मेरी इन बातों का ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने हैं SSC JE के, और उसके बाद जो आपके स्टेट के प्रीवियस ईयर AE और JE के एग्जाम्स हुए हैं उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। और कोई भी डाटा कोई भी डाटा ऐसा हो जो कंफ्यूजिंग हो, कई बार क्वेश्चंस का सॉल्यूशन में एक बुक में अलग होता है, दूसरी में अलग होता है, तो उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आपको अपनी सिर्फ स्टैंडर्ड बुक देखनी है या फिर अपने सिर्फ स्टैंडर्ड आईएस कोड को ही फॉलो करना है, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन रहती है आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। और मेरा एक टेलीग्राम चैनल है सिमरन मैम pw, अगर टेलीग्राम पर लिखेंगे तो आप वहां पर भी मुझसे डाउट पूछ सकते हो, जो भी क्वेरी आपको रिगार्डिंग बुक्स आती है या और इस एग्जाम से रिगार्डिंग आपको जो भी बात करनी है। आज के सेशन को मैं यही एंड करती हूँ। अच्छे से तैयारी करिए और जो SSC JE 2025 पर टारगेट कर रहे हैं वो और देरी ना करिए और अभी से अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करना स्टार्ट कर दीजिए। और कोई हेल्प मैं आप लोगों की जो कर सकती हूँ मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं किसी अलग इसी तरीके के सेशन में। Thank you everyone and all the very best.